दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया में तूफान का असर। चक्रवर्ती तूफान जवाद के असर से छाए रहेंगे बादल, पांच जिलों में बारिश का अलर्ट। जी हां, बंगाल के खाड़ी में सक्रिय हुए जवाद तूफान का असर बिहार में भी दिखाई देगा। हालांकि बाकी प्रदेशों की तुलना में बिहार में चक्रवर्ती तूफान जवाद का असर कम होगा। मौसम विभाग का कहना है कि तूफान के प्रभाव में 5 दिसंबर को दक्षिण पूर्व बिहार के भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया सहित पांच जिलों में हल्की से मध्यम बारिश का पूर्वानुमान है। बाकी जिलों में बादल छाए रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक 7 दिसंबर से रात के तापमान में गिरावट होने लगेगी। इसके बाद ठंड का असर बिहार के अड़तीस जिलों में दिखाई देने लगेगा। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बना था, जो अब जवाद तूफान का रूप ले चुका है। मौसम विभाग का कहना है कि इसके प्रभाव से दक्षिण पूर्व बिहार के एक से दो स्थानों पर 5 दिसंबर को हल्की बूंदाबांदी और अन्य हिस्सों में बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है। अगली बड़ी खबर, शिक्षा विभाग खोलने जा रहा नौकरियों का पिटारा। नीतीश सरकार 6000 से ज्यादा विद्यालयों सहायकों की नियुक्ति करेगा। जी हां, बिहार में शिक्षा विभाग की तरफ से जल्द ही नौकरियों का पिटारा खोलने वाला है। शिक्षा विभाग बिहार के सरकारी स्कूलों में विद्यालय सहायकों की नियुक्ति करेगा। इसके लिए स्कूलों में 6421 विद्यालय सहायकों का पद सृजित किया जा रहा है। राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने खुद इसकी जानकारी दी है। विद्यालय शिक्षकों की बहाली कंप्यूटर की जानकारी वाली योग्यता के साथ की जाएगी। बहाली होने के बाद स्कूलों की साइबर कैफे और वसुधा केंद्रों पर निर्भरता कम हो जाएगी। आपको बता दें कि सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को विद्यालय सहायक की मदद से हर तरह की तकनीकी सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए प्रखंड स्तर पर साइबर कैफे जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और नई व्यवस्था के जरिए अब विद्यालय सहायक के इन सभी कामों में मदद करेंगे। इसके अलावा विद्यालय सहायकों की मदद से ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम को भी पहले से दुरुस्त किया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने एएनएम भर्ती काउंसलिंग को लेकर जारी किया अहम नोटिस। जी हां, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने एएनएम भर्ती 2016 से जुड़े अभ्यर्थियों को काउंसलिंग को लेकर जारी किया अहम नोटिस जारी किया है। बीएसएससी ने नोटिस जारी कर बताया है कि एएनएम के अभ्यर्थियों की काउंसलिंग 14 दिसंबर से 15 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। अभ्यर्थी निर्धारित तिथि एवं समय पर अपने सभी मूल प्रमाण पत्रों एवं इसके छाया प्रति के दो सेट के साथ लेकर बिहार परिचारक निबंधक परिषद पटना के कार्यालय में काउंसलिंग में भाग लेना सुनिश्चित करेंगे। साथ ही नोटिस में कहा गया है कि बिहार परिचारक निबंधक परिषद पटना के कार्यालय में एएनएम कोर्सों के प्रमाण पत्रों के सत्यापन हेतु काउंसलिंग 12 दिसंबर से 15 दिसंबर 2021 तक सुबह साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर दो बजे तक निर्धारित है। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर आंख फोड़वा आई हॉस्पिटल पर बड़ी कार्रवाई, प्रशासन ने किया सील। जी हां, मोतियाबिंद के ऑपरेशन में आपराधिक लापरवाही ने मुजफ्फरपुर में दर्जनों लोगों की आंख की रोशनी छीन ली है और पंद्रह लोगों के बच चुके आंख को निकालना पड़ा है। मुजफ्फरपुर आई हॉस्पिटल के इस करतूत पर देश भर में सनसनी फैल गई है और इसे आंख फोड़वा कांड बताया जा रहा है। इस मामले में सरकार की ओर से बड़ी कार्रवाई भी की गई है। प्रशासन ने मुजफ्फरपुर आई हॉस्पिटल को सील कर दिया है। बड़ी खबर, मंगोलिया से बोध गया आया विदेशी निकला कोरोना पॉजिटिव, उपराष्ट्रपति से मिला था शिष्टमंडल, मचा हड़कंप। जी हां, मंगोलिया से बोध गया आए तेईस सदस्यों के शिष्टमंडल में से एक शख्स की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव निकलने से हड़कंप मच गया है। मंगोलियाई संसद के अध्यक्ष गम्बोज झंडस्तर के नेतृत्व में शिष्टमंडल ने बुधवार को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू से भी मुलाकात की थी। मंगोलियाई मेहमानों ने बोध गया स्थित डुंगेश्वरी पर्वत पर भगवान बुद्ध की तपोस्थली का दर्शन किया। महाबोधि मंदिर में भगवान बुद्ध का दर्शन और पूजा अर्चना की। विदेशी मेहमानों की स्वागत के लिए जिला प्रशासन की टीम जुटी रही। फिलहाल मगध मेडिकल कॉलेज के आइसोलेशन वार्ड में पॉजिटिव सदस्य को भर्ती कराया गया है। पॉजिटिव शख्स को 10 दिनों के लिए क्वारंटाइन किया गया है। गया जिला प्रशासन ने इसकी पुष्टि की है। डॉक्टरों ने कहा है कि सैंपल को जांच के लिए बाहर भी भेजा जाएगा ताकि ओमिक्रॉन को लेकर जानकारी मिल सके। अगली बड़ी खबर, देश में पैर पसारने लगा है ओमिक्रॉन। दुबई, दिल्ली होते हुए दक्षिण अफ्रीका से मुंबई लौटा शख्स मिला संक्रमित। जी हाँ, कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट का देश में एक और केस मिल गया है। दक्षिण अफ्रीका से मुंबई लौटा शख्स ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित पाया गया है। अब तक देश के तीन राज्यों में चार केस सामने आ चुके हैं। इससे पहले कल ही गुजरात के जामनगर में भी एक बुजुर्ग इस वेरिएंट से पीड़ित मिला है, तो दो केस कर्नाटक में मिल चुके हैं। स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि 33 साल का यह शख्स 24 नवंबर को केपटाउन से लौटा था। वह दुबई और दिल्ली होते हुए मुंबई आया है। उसने कोई वैक्सीन नहीं ली है। राहत की बात यह है कि उसके संपर्क में आए सभी लोग कोरोना निगेटिव पाए गए हैं। दिल्ली मुंबई फ्लाइट में उसके साथ सफर करने वाले 25 यात्रियों की रिपोर्ट निगेटिव आई है। अगली बड़ी खबर, रेलवे ने फिर कैंसिल की तीन ट्रेनें, पैसेंजर के ट्रेवल प्लान पर जवाद का असर, अप और डाउन की पूरी पटना एक्सप्रेस रद्द। जी हां, चक्रवर्ती तूफान जवाद की वजह से ट्रेनों के परिचालन पर बड़ा असर पड़ा है। एक बार फिर से रेलवे ने तीन ट्रेनों को कैंसिल कर दिया है।
इसमें अप और डाउन की पूरी पटना एक्सप्रेस और नई दिल्ली से पुरी जाने वाली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस शामिल है। उड़ीसा जाने वाली ट्रेनों को दूसरी बार कैंसिल किया गया है। दो दिनों के अंतराल पर ही रेलवे ने यह बड़ा कदम उठाया है। आपको बता दें कि इससे पहले 2 दिसंबर को नोटिफिकेशन जारी कर सात ट्रेनों को कैंसिल किया गया था, जिसमें पटना से चलने वाली एर्नाकुलम एक्सप्रेस भी शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 4 दिसंबर को पुरी से चलने वाली ट्रेन संख्या zero eight four three nine Puri Patna express cancel कर दी गई है। वहीं 5 दिसंबर को पटना से खुलने वाली zero eight double four zero Patna Puri express नहीं चलेगी, इसे भी कैंसिल कर दिया गया है। वहीं 5 दिसंबर को ही नई दिल्ली से खुलने वाले और गया के रास्ते पुरी जाने वाले one two eight zero two New Delhi Puri express भी कैंसिल कर दी गई है। बड़ी खबर, बालू खनन के नीलामी प्रक्रिया पूरी, बिहार के इन जिलों में जल्द शुरू होगा खनन का काम। जी हाँ, बिहार के कई जिलों में चल रही बालू घाटों की बंदोबस्ती का काम पूरा हो गया है। पटना समेत आठ जिलों के 102 बालू घाटों पर जल्द ही खनन का काम शुरू हो जाएगा। इसके लिए नीलामी की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक हफ्ते भर के अंदर खनन का काम शुरू होने की उम्मीद है। जिन जिलों में बालू घाटों की बंदोबस्ती की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है, उनमें पटना के साथ सारण, भोजपुर, औरंगाबाद, रोहतास, गया, जमुई और लखीसराय शामिल है। बड़ी खबर, पटना वासियों को मिला सौगात, अदालतगंज तालाब परिसर जनता के लिए खुला, नौ वार्डों में जनसेवा केंद्र मिलेगी ये सुविधाएं। जी हाँ, पटना वासियों की शाम अब और खुशनुमा होने वाली है। पटना स्मार्ट सिटी की बहुप्रतीक्षित योजना अदालतगंज तालाब का पुनर्विकास सहित चार योजनाओं का काम पूरा हो चुका है। अब इन योजनाओं को पटना वासियों को समर्पित कर दिया गया है। शनिवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वर्चुअल माध्यम से पटना की चार योजना को उद्घाटन और छह योजनाओं का शिलान्यास किया। अदालतगंज तालाब में पटना वासियों को कई तरह की सुविधाएं मिलेगी। यहाँ पर संगीत के लय पर पानी के फव्वारे के नृत्य के लुत्फ पटना वासी उठा सकेंगे। साथ ही अदालतगंज तालाब में बोटिंग के लिए पांच बोट उतारा जाएगा। यहाँ मौजूद ओपन एयर थिएटर में छोटे मोटे कार्यक्रम, नाटक आदि प्रदर्शित किए जाएंगे। साथ ही अदालतगंज तालाब के अलावा नौ वार्डों में जनसेवा केंद्र यानी कि वार्ड संख्या चौदह, इक्कीस, बाईस, अड़तीस, तैंतालीस, छियालीस, तिरपन, अंठावन एवं पैंसठ की शुरुआत होगी। जनसेवा केंद्र पटना वासियों के लिए बड़ा तोहफा साबित होगा। जनसेवा से जन सेवा केंद्रों पर पटना नगर निगम से जुड़ी सेवाएं दी जाने लगेगी। जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए भी यहाँ आवेदन जमा कर सकेंगे। इसके अलावा टैक्स भी यहाँ जमा होगा। आईआरटीसी की सेवा भी यहाँ पर मिलेगी। जन सेवा केंद्र से ट्रेन और हवाई जहाज का टिकट भी लिया जा सकेगा। कुछ दिन बाद से यहाँ आधार कार्ड व पैन कार्ड बनाने की सुविधा भी शुरू हो जाएगी।
अगली बड़ी खबर, गरीबों के पक्के मकान का सपना साकार, सीएम नीतीश ने बारह हजार लोगों को सौंपी घर की चाबी। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत बने बारह हजार तीन सौ बावन आवास की चाबी लाभार्थियों को सौंपी। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत कुल उन्यासी स्वयं सहायता समूह के बीच भी पाँच दशमलव इक्यासी करोड़ रुपए का कर्ज वितरित किया गया। इसके अलावा स्मार्ट सिटी से जुड़े योजनाओं का भी उद्घाटन एवं शिलान्यास सीएम नीतीश ने किया। इनमें अदालतगंज तालाब पुनर्विकास परियोजना, जन सेवा केंद्र, intelligence solid waste management system, integrated command एवं कंट्रोल सेंटर, मंदिर नाला का विकास, पटना स्टेशन से 440 मीटर सबवे का निर्माण, एसके मेमोरियल हॉल की फेस लिफ्टिंग और ई टॉयलेट आदि शामिल थे। अगली बड़ी खबर, शिक्षा विभाग का आदेश, अड़तीस हजार शिक्षकों के मूल प्रमाण पत्र करे वापस। जहां राज्य के सरकारी स्कूलों में प्रारंभिक शिक्षकों के पद पर चयनित अड़तीस हजार शिक्षकों के मूल प्रमाण पत्र वापस होंगे। जुलाई और अगस्त में प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षक के पदों पर हुई काउंसलिंग के दौरान अभ्यर्थियों ने नियोजन इकाई में अपने मूल प्रमाण पत्र जमा किए थे। हालांकि प्रमाण पत्र वापस लेने के लिए अभ्यर्थियों को शपथ पत्र देना होगा। शुक्रवार को प्राथमिक शिक्षा निदेशक अमरेंद्र प्रताप सिंह ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को यह आदेश जारी किया है। अगली बड़ी खबर, अपर मुख्य सचिव ने दिया सख्त निर्देश, टोल फ्री नंबर पर कॉल कीजिए और आधे घंटे में शराब पर एक्शन देखिए। जी हाँ, टोल फ्री नंबर पर कॉल कीजिए और आधे घंटे में शराब पर एक्शन देखिए। ये बात मद्य निषेध निबंधन एवं उत्पाद विभाग के के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने कही है। शराब की सूचना देने को मुख्यालय से जो toll free number one eight double zero three four five six two six eight और वन डबल फाइव फोर फाइव जारी किया गया है, उस पर शिकायत आती है तो 30 मिनट के अंदर में छापेमारी सुनिश्चित की जाएगी। के के पाठक ने कहा कि जो भी सूचनाएं कॉल सेंटर में आ रही है उस पर छापेमारी होनी चाहिए। जिन जिलों में शिकायतों पर छापेमारी नहीं हुई है वहां के डीएम व एसएसपी को छापेमारी कराने का निर्देश दिया गया है। उन्होंने कहा कि जो अपना टोल फ्री नंबर जारी किया है उस पर शिकायतें मिल रही है, इस पर छापेमारी की जा रही है। बड़ी खबर, बिहार के चौरानवे लाख लोगों ने नहीं ली कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज, देश में राज्य का चौथा स्थान। जी हाँ, कोरोना वायरस के नए संक्रमण ओमिक्रॉन के खतरों के बीच सरकार का सर्वाधिक ध्यान लोगों के टीकाकरण पर है। राज्य में अब भी करीब छह करोड़ लोगों की वैक्सीन की दूसरी डोज बकाया है। इनमें करीब चौरानवे लाख लोग ऐसे भी हैं जो मियाद बीतने के बाद भी वैक्सीन की दूसरी डोज लेने सेंटर तक नहीं पहुंचते हैं। समय बीतने के बाद भी वैक्सीन की दूसरी डोज को ले बेरुखी दिखाने के मामले में बिहार का देश भर में चौथा स्थान है। इस श्रेणी में उत्तर प्रदेश का स्थान पहला है।
बड़ी खबर, कुंबले और जिम लेकर की श्रेणी में आया न्यूजीलैंड का यह क्रिकेटर। मुंबई टेस्ट में झटक लिए पारी के सभी 10 विकेट। जी हां, भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुंबई में चल रहे दूसरे क्रिकेट टेस्ट मैच में एक ऐसा रिकॉर्ड बन गया है जो इस पहले क्रिकेट के 125 साल के इतिहास में सिर्फ दो बार हुआ है। मैच में शानदार गेंदबाजी करते हुए न्यूजीलैंड के स्पिनर एजाज पटेल ने पहली पारी में टीम इंडिया के सभी टेस्ट विकेट झटक लिए हैं। एजाज पटेल से पहले यह रिकॉर्ड सिर्फ भारत के अनिल कुंबले और जिम लेकर के नाम थे। अब इस लिस्ट में एजाज पटेल का नाम भी शामिल हो गया है। और अंत की बड़ी खबर, रेल मंत्री का बड़ा ऐलान, कोरोना की वजह से ट्रेनों के एसी डिब्बों में घट गए हैं सत्तर फीसदी यात्री, टिकटों पर अभी छूट नहीं। जी हाँ, कोरोना महामारी में वर्ष 2020-21 के दौरान ट्रेनों के एसी डिब्बों में सत्तर फीसदी यात्री कम हो गए हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने शुक्रवार को संसद में यह जानकारी दी है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी साफ किया है कि रेलवे के टिकटों पर बंद रियायतों को फिलहाल शुरू नहीं किया जा सकता। रेल मंत्री ने एक अन्य सवाल के जवाब में संसद को बताया कि कोरोना महामारी के समय से रेलवे के टिकट पर बंद रियायतों को फिलहाल शुरू करना संभव नहीं है।
है।
आज के लिए आपका सवाल बताए कि आपके अनुसार बिहार के सभी जिलों में जन सेवा केंद्र शुरू होने चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।